अगर आपको पता चले कि लोगों की बीवी भी रेंट पर मिलती है तो आपके तो वारे न्यारे हो जाएंगे और आप सोचेंगे कि शादी की क्या ज़रूरत जब शादीशुदा किसी की बीवी साल भर के लिए रेंट पर मिल रही हो। जितना सुनने में ये अजीब है, उतना ही ये सच भी है। आज भी madhyapradesh के शिवपुर में मंडियों में लोगों की बीवियों की बोली लगाई जाती है, जहां एक कुप्रथा का विस्तृत रूप आज भी प्रचलन में है और हवस के पुजारी साल में एक बार लगने वाले इस बाजार में जाकर अपनी पसंद की बीवी ले आते हैं। बता दें, मंडी में कुंवारी लड़कियां भी होती है और किसी की पत्नी भी। इसे प्रथा नहीं, कुप्रथा में करार की अवधि समाप्त होने के बाद महिला की फिर दूसरे व्यक्ति से शादी हो जाती है। madhyapradesh के shivpuri जिले में ये कुप्रथा dhadicha pratha के नाम से जानी जाती है। लड़कियों और महिलाओं को किराए पर देने के लिए यहाँ हर साल मंडी सजती है। दूर दूर से खरीदार अपने लिए पत्नी किराए पर लेने आते हैं। सौदा तय होने के बाद खरीदार पुरुष और बिकने वाली महिला के बीच दस रुपए से लेकर सौ रुपए के स्टाम्प पेपर पर करार किया जाता है, जिसे जितने समय के लिए लड़की चाहिए वह रकम अदा कर ले जाता है और उतने समय लड़की को अपने पास रखता है और बाद में उसे वापस छोड़ जाता है। एक जानकारी के मुताबिक मंडी में लड़कियों की कीमत 15,000 रुपए से शुरू होकर 4 लाख रुपए तक हो सकती है। खरीदार लड़कियों की चाल ढाल और खूबसूरती देखकर उनकी कीमत लगाते हैं। इस मंडी में कुंवारी लड़कियां भी होती है और किसी की पत्नी भी। करार की अवधि समाप्त होने के बाद महिला की फिर दूसरे पुरुष से शादी हो जाती है और यदि पहले वाला पुरुष ही महिला को रखना चाहता है तो उसे फिर से मोटी रकम अदा करनी होती है। इस कुप्रथा महिला चाहे तो करार को बीच में भी तोड़ सकती है। अगर महिला ऐसा करती है तो उसे स्टाम्प पेपर पर शपथ पत्र देना होता है। इसके बाद उसे तय राशि पति को लौटानी पड़ती है। ऐसा देखा गया है कि दूसरे पुरुष से ज्यादा रकम मिलने पर भी महिला करार तोड़ देती है। जानकारी के मुताबिक madhyapradesh ही नहीं बल्कि गुजरात के भी कुछ इलाके में ऐसे मामले सामने आए हैं। हालांकि कुछ इलाकों में यह एक व्यापार बन गया है। कई मामले ऐसे भी सामने आते हैं जिनमें महिलाओं को मात्र 500 रुपए में दूसरे आदमी को बेच दिया जाता है। सबसे बड़ा कारण गरीबी और लिंगानुपात में कमी है, मगर जो भी हो इस तरह की कुप्रथाओं को बंद हो जाना ही ठीक है।